हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका इस मोटिवेशनल प्लेटफॉर्म पर। आशा करता हूं कि ये भी वीडियो हमारी दूसरी वीडियोस की तरह बहुत ही लाभदायक होने वाली है। दोस्तों, जैसा कि मैं सारे वीडियो में बताता हूं, उसी तरह इस वीडियो में भी बता रहा हूं कि अगर अपने लाइफ में कुछ बड़ा करना चाहते हैं, रियल में सक्सेस होना चाहते हैं, तो उसके लिए सबसे पहला काम करना होगा कि अपने लाइफ से स्ट्रेस को दूर करना होगा। मतलब निराशा को, चिंता को, डिसअपॉइंटमेंट को अपने लाइफ से हटा देना होगा, तभी भी आप सक्सेस हो पाएंगे। अपने लाइफ को पान, टारगेट को पाने के लिए लाइफ को एंजॉय करके और तभी हार्ड वर्किंग कीजिए, तब जाके हाँ, इंजॉयमेंट इस तरह भी मत कीजिए जैसा कि मैंने अपने लास्ट वीडियो में चींटी और टिड्डे को लेकर के बताया था। एट लास्ट क्या हुआ रिजल्ट, चींटी कहाँ गई और टिड्डे कहाँ गया, इसने मैं इसको मैंने अपने लास्ट वीडियो में शेयर किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मोटिवेशनल डिस्कशन को। पहले पॉइंट पे देखे हैं, लिखा हुआ है कि लर्न बाय फिल्म धड़कन, मतलब धड़कन फिल्म से से सीखो। दोस्तों वही धड़कन जिसमें लिखा हुआ है कि तुम मेरी धड़क तुम मेरी दिल की धड़कन में रहते हो। दोस्तों इसमें मैं सबसे पहले इंट्रोड्यूस कर दूंगा सारे एक्टर्स को। सबसे पहले होते हैं उसमें सुनील शेट्टी, उसमें एक एक्ट्रेस हैं जिनका नाम है शिल्पा शेट्टी, और नेक्स्ट एक एक्ट्रेस एक्टर हैं जिनका नाम है अक्षय कुमार। दोस्तों अब अब मैं एक थोड़ी सी डीप में कहानी बताता हूं, उसके बाद मैं बताऊंगा कि मैं क्या बताना चाहता हूं। दोस्तों सबसे सबको यह पता होगा कि सुनील शेट्टी और शिल्पा शेट्टी एक दूसरे को प्रेम करते थे, दूसरे को चाहते थे। एक दिन क्या हुआ कि शिल्पा शेट्टी कही कि आइए अब मेरे पापा से आइए और मैरिज की बात करते हैं। सुनील शेट्टी ने कहा ठीक है आता हूं। यहां पे थोड़ा सा सुनील शेट्टी ने गलत तरीके से बात कर दिया, ये वहां पे पॉइंट गलत था। लेकिन एट लास्ट हुआ क्या, सुनील शेट्टी ने गलत तरीके से बात तो कर दिया। सबको पता होगा कि शिल्पा शेट्टी कही थी कि पापा को लेट नहीं है, तुम टाइम पे आना, कपड़े अच्छे पहन लेना, अच्छे कपड़े पहन के अच्छे टाइम पे आना। सुनील शेट्टी बहुत लेट गया और अच्छे कपड़े भी नहीं पहना था और कम बोलने के लिए कहा गया था तो ज्यादा बोलने लगा और गलत तरीके से बात करने लगा। लेकिन एक चीज वहां पे सुनील शेट्टी ने सही कहा, कहा कि जो मैं हूं सो हूं। शिल्पा शेट्टी के पिता ने कह दिया कि मैं तुम्हें अपनी लड़की का हाथ नहीं दूंगा क्योंकि तुम बदतमीज बुद्धिल बुद्धिजील लड़के हो और तुम्हारी कोई हैसियत नहीं है। उस समय सुनील शेट्टी खड़ा होकर के कहता है कि मैं जो हूं सो हूं, मतलब मुझे दिखावे की कोई दिक्कत नहीं है, मैं दिखावा नहीं करना चाहता हूं और मेरी हैसियत ज्यादा है क्योंकि मेरे पास एक्साइटमेंट है और आपकी हैसियत कम है। आपके पास पैसों से कोई हैसियत बड़ा नहीं होता है, एक्साइटमेंट से बड़ा होता है। ये वहां पे सुनील शेट्टी ने बहुत अच्छे तरीके से बताया। दूसरा चीज, सुनील शेट्टी के सुनील शेट्टी को शिल्पा शेट्टी के पिता ने हाथ देने से मना कर दिया, शादी से इनकार कर दिया। इसके बाद क्या हुआ, शिल्पा शेट्टी की शादी दूसरे से हो गई, मतलब अक्षय कुमार से हो गई। उसके बाद क्या हुआ, सुनील शेट्टी जैसे आज के हमारे युवा युवती कहते हैं ना कि प्यार में धोखा पाने के बाद सुसाइड कर लेते हैं, उसने वो काम नहीं किया, बल्कि उसने दिखाने के पीछे पड़ गया कि मैं क्या चीज था और तुम लोगों ने किस चीज को ठुकराया है। ये चीज दिखाने के लिए सुनील शेट्टी ने हार्ड वर्किंग करने लगा और क्या खूब बात कही, कहा कि जब रोज सुबह उठता था कहता था एक कदम और, एक कदम और बढ़ूँगा, और ऐसे करते करते आज यहाँ तक पहुँच गया। मतलब जब सुनील शेट्टी वहाँ पे दुबई में गया था, शिल्पा शेट्टी के घर की नीलामी हो रही थी, वहाँ पे जा करके डायरेक्ट एक ही बार कहता है कि 25 करोड़, मतलब 25 करोड़ की नीलामी में शिल्पा शेट्टी के घर तक को खरीद लेता है और एट लास्ट जाके उन्हीं लोगों को पनाह देता है। तो कहने का मतलब यह है, अपने आप को दिखा दो। और जो सुनील शेट्टी ने कहा है कि एक कदम और, एक कदम और करते करते बहुत लंबी दूरी तय कर लेना दोस्तों। तो ये रही मेरी कहने का मतलब ये है। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे कि don't take stress in your life for success. दोस्तों इस पॉइंट को मैं अलग से एक पॉइंट ही बना लिया हूँ कि don't take stress in your life for success. मतलब सक्सेस होने के लिए अपने लाइफ में स्ट्रेस मत लो, तनाव मत लो, चिंता मत करो। क्योंकि कोई भी एग्जाम देने जाते हैं तो कोई भी एग्जामिनर हो या कोई भी हो, ये, ये नहीं टेस्ट करेगा कि ये लड़का बहुत ज्यादा चिंता किया है, बहुत ज्यादा स्ट्रेस लिया है, चलो इसको पहले पास करते हैं। नहीं, वहाँ पे हार्ड वर्किंग की टेस्ट हो होती है। तो जब हमें पता है कि वहाँ पे हार्ड वर्किंग की टेस्ट होती है और चिंता करने से कुछ बदल नहीं सकता है, तो हम क्यों चिंता करें। मतलब कबीर दास ने कहा है कि चिंता से चतुराई घटे, दुख से घटे शरीर, पाप से लक्ष्मी घटे, कह गए दास कबीर। मतलब चिंता करेंगे चतुराई घट जाएगी। हाँ, ये होना चाहिए, आपको इस बात की चिंता होनी चाहिए कि मैंने जो गलत किया है उसको नेक्स्ट टाइम में सही करना है, बस यही चिंता होनी चाहिए। इसके अलावा और कोई चिंता मत कीजिए, क्योंकि चिंता करने से आपका ना भविष्य बदलेगा ना पास्ट आपके पास आएगा। आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे लिखा हुआ है कि remove stress from your daily life. अपने डेली लाइफ से स्ट्रेस को रिमूव करिए। स्ट्रेस जो तनाव होता है उसे रिमूव करना सीखिए, उसको हटाइए, क्योंकि जब तक आपके अंदर स्ट्रेस रहेगा तब तक आप कभी सक्सेस नहीं हो सकते हैं। क्योंकि एक तरह से यह भी कह सकते हैं कि सक्सेस का बैकबोन होता है, बैकबोन होता है एंजॉयमेंट। अगर स्ट्रेस है तो एंजॉयमेंट नहीं होगा, और जाहिर सी बात है जब एंजॉयमेंट नहीं हुआ तो आप अपने लाइफ में कभी सक्सेस नहीं हो सकते हैं। इसका नेक्स्ट पॉइंट लिखा है कि learn from some ancient king like Akbar and ETC. दोस्तों इतिहास के बहुत ऐसे महान शासक रहे हैं जिनके लाइफ से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। इसमें से एक लोगों का नाम मैं आज चूज किया हूं, और ऐसे करके नेक्स्ट वीडियो में और, और भी वीडियोस में मैं और एंशिएंट किंग के बारे में आपको डिस्कस करूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अकबर के बारे में। देखिए सबको पता है कि 1540 के लड़ाई में अकबर ने राजगद्दी पर बैठा और सोलह, सोलह सौ पांच ईस्वी में राजगद्दी पर बैठा और पंद्रह सौ चालीस के, चालीस के युद्ध में उसने चौसा का युद्ध जीता था। 1605 ईस्वी में अकबर की उम्र मात्र 11 साल थी।
दोस्तों, आपको यह भी पता होगा कि राजगद्दी पाने की चाह किसको नहीं होती है। सबको पता है कि अकबर का जो दरबारी थे वो थे बैरम खान। बैरम खान भी चाहते थे कि गद्दी पर बैठ जाते, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया, क्योंकि उनको, उन्होंने ये देखा अकबर के अंदर कि ये अकबर है उसके अंदर वे क्वालिटी है जो मेरे अंदर नहीं है, यानी मुगल सल्तनत को मुझसे ज्यादा बेहतर अकबर बना देगा। इसलिए उन्होंने अपनी गद्दी, अपने गद्दी पर न बैठ करके अकबर को ही गद्दी पर बैठाया, क्योंकि भाई 11 साल का लड़का है, कोई भी उसकी हत्या कर देता और कोई भी बैठ जाता। तो अब बैरम खान ने ऐसा काम नहीं किया। मतलब कहने का मतलब यह है, जैसे कहा गया है कहावत ना कि होरहान बिनवान के होत चिकने पात, मतलब जो लोग होनहार होते हैं वो बचपन से दिखने लगते हैं। तो एट लास्ट मेरा ये सजेशन है, अपने आप को इंप्रूव कीजिए और टैलेंटेड बनाइए, होनहार बनाइए, ताकि अगर आपसे बड़े से बड़े लोग हों तो सबसे पहला मौका आपको दें और ये कह के दें कि मुझसे बेहतर ये कर सकता है, ये लड़का कर सकता है या ये लड़की कर सकती है। दोस्तों ये मेरा सजेशन होगा। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे लिखा हुआ है कि kindly share and subscribe my channel if you like, मतलब अगर मेरे चैनल को लाइक करते हैं तो कृपया सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। तो दोस्तों ये रही मेरी आज की वीडियोस। तब तक की अब फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जोश के साथ, एक नई ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। बी पॉजिटिव, बी मोटिवेटिव। जय हिंद।